Hey guys, very very good morning and welcome to my channel Indian Mom Kanchan. So guys, यहाँ पर बन रहा है breakfast और breakfast में क्या बन रहा है वो बताती हूँ आपको। आज महाराष्ट्रियन स्पेशल breakfast बन रहा है, आपको भी सिखाती हूँ कैसे बनाते हैं हम लोग। तो तो सबसे पहले मैंने ऑयल डाला है और ऑयल डालने के बाद उसमें मैंने ऐड किया है मूंगफली। मूंगफली थोड़ी सी भूननी है, मतलब फ्राई करनी है थोड़ी। उसके बाद राई जीरा ऐड करना है। राई जीरा चटकने के बाद प्याज ऐड करना है और प्याज को अच्छे से होने देना है। उसके बाद आपको मसाले ऐड करने हैं, बेसिक से मसाले जो आ, हम लोग करते हैं, जैसे कि लाल मिर्च पाउडर, हल्दी जी, धनिया पाउडर, ये सारी चीज़ें ऐड कर देनी है आपको। और बस उसके बाद आपको आटा ऐड करना है, जो आटा घर का गेहूं का आटा होता है वो। और ये जो breakfast है ना वो घर की चीज़ों से बनता है, तो इसी वजह से हमारे साइड में ये ज़्यादा खाया जाता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। पहले ज़माने के लोग जो बाहर से कुछ खरीद के नहीं लाते थे breakfast के लिए, जैसे कि रोटी सब्जी ही खाते थे, तो वो ये breakfast बहुत ज़्यादा बनाते थे हमारे साइड में। और फिर ऊपर से नमक ऐड करना है और इसे ना, इस आटे को बहुत ही ज़्यादा भुनना है आपको, मतलब काफ़ी ज़्यादा भुनना है। जैसे सूजी हम लोग भूनते हैं ना, उससे भी ज़्यादा भुनना है आपको इसको। और जैसे लड्डू वगैरह के लिए हम लोग नहीं भूनते हैं वैसे। और बस इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करते जाना है, नमक ऐड करना मत भूलना। तो थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करते जाना है, एकदम से पानी नहीं, सूजी पानी खींच लेता है बट ये पानी नहीं खींचता है। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करना है और उसमें ना आपको थोड़ी सी चीनी ऐड कर देनी है ऊपर से और ढक्कन रख के इसे अच्छे से स्टीम आने देना है। और मैं बीच बीच में ऐसे जो cleaning मुझे दिख जाती है, कुछ गंदा दिख जाता है तो मैं ऐसे क्लीन करती रहती हूँ। जैसे कि मुझे अभी दिख गया था कि मसालेदानी के नीचे थोड़ा सा क्लीन नहीं है तो वो भी क्लीन कर लिया। उसके बाद गैस स्लैब भी क्लीन कर लिया, जो भी नीचे गिरा हुआ होता है। मेरा ना गैस के स्लैब पे कुछ गिरा हुआ होता है तो मुझे काम ही नहीं सूझता है, मतलब काम ही समझ में नहीं आता कि क्या करूँ। अगर गैस का स्लैब क्लीन होता है तो मुझे अच्छे से काम समझता है कि यार ये करना है वो करना है, जल्दी जल्दी कर भी लेती हूँ। तो मैं हमेशा क्लीन रखती हूँ प्लेटफॉर्म, आपने देखा भी होगा। यहाँ पर दूध आ गया था तो दूध गर्म कर रही हूँ। और बहुत लोगों ने पूछा है कि ये ग्लास का जो जार है आप डायरेक्ट गैस पे रखते हो, तो डियर ये गैस पे रखा जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसे इसे आप डायरेक्ट गैस पे रख सकते हो, दूध गर्म कर सकते हो, उसमें आप चाय भी बना सकते हो, ग्रीन टी बना सकते हो, बहुत कुछ बना सकते हो आप इसमें, कॉफ़ी वगैरह बना सकते हो। और उधर मैंने चाय भी चढ़ा दी है इनके लिए, क्योंकि इनको जाना है ड्यूटी और breakfast करके जाना है, तो breakfast दे दिया है और अपने लिए चाय भी ले ली है। मैं भी breakfast कर लूँगी थोड़ी देर के बाद। ये अगर इनको ड्यूटी जाना होता है ना सुबह सुबह, तो मेरा इनके साथ breakfast नहीं होता है यार। मतलब मैं अगर बैठ जाती हूँ तो इनके हाथों में जल्दी से चाय चाहिए। जैसे ही breakfast की प्लेट दे दूँ और breakfast की प्लेट इनके हाथों से ले लूँ ना मैं, तो उस टाइम इनको चाय चाहिए, तो फिर मुझे इधर चाय चढ़ानी पड़ती है और साथ में breakfast हमारा नहीं होता है। तो यहाँ पर पेंटर भैया भी आ गए थे, तो उनके लिए वो चाय लेके गई हूँ और ये मेरा breakfast है, तो ये अभी breakfast कर लूँगी। और यहाँ पर मेरी चाय भी गर्म हो रही है। चाय भी नहीं पी सकती हूँ इनके साथ, तो मतलब ले ली थी बट वो ठंडी हो गई थी। उसके बाद मैंने यहाँ पर और गर्म कर ली मेरे लिए चाय। और मैंने बताया था ना आपको ये पाइप वाइप पेंट करने के बाकी है, तो वो पेंटर भैया आने वाला है, तो वो दोनों भैया आ गए थे आज और ये कर रहे हैं। एक्चुअली इन्होंने ही हमारे घर के अंदर का पेंट भी किया है और बहुत अच्छी फिनिशिंग है इनकी, आपने देखा हुआ ही है।
तो गाइज़ नहा लिया है और आज मैंने हेयर वॉश किया है और काफ़ी दिनों के बाद, मतलब चार चार तीन के बाद, चार पाँच दिनों के बाद हेयर वॉश किया है। काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, फ्रेश लग रहा है। और हाँ, मैंने यूज़ की है ये ऑनियन रेंज। अभी जैसे ही मानसून स्टार्ट हो जाता है वैसे ही हमारा हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाता है और मेरे भी घर में सारी जगह बाल ही बाल दिख रहे थे, हेयर फॉल होना स्टार्ट हो गया था। और पिछली बार भी मैंने ये वाली रेंज आपको दिखाई थी, ये है गुड वाइब्स की ऑनियन रेंज और इसका रिजल्ट इतना ज़्यादा अच्छा है गाइस। मैंने दीपाली के ऊपर ये वाली रेंज यूज़ की थी और वो जो प्रोडक्ट है मैंने दीपाली के पास ही छोड़ दिए थे उस टाइम, मैं जब वहाँ पर गई थी, तबीयत ख़राब थी उस टाइम, और दीपाली को इतना ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिला कि दीपाली ने दोबारा से वो रेंज मंगवाई और मैंने भी अपने लिए मंगा ली। तो मैं ये यूज़ कर रही हूँ और काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट दिख रहा है। जैसे कि मानसून स्टार्ट हो जाता है, सबका हेयर फॉल होता ही है। अगर आपका हेयर फॉल हो रहा है तो आप ये ट्राई कर सकते हो, गुड वाइब्स का ये ऑनियन शैम्पू एंड ये ऑनियन हेयर मास्क। ये हेयर फॉल रेंज है गाइज और अभी पर्पल पे सेल चल रहा है तो आप उस सेल का फ़ायदा उठा सकते हो। Monsoon Mania सेल है, उस सेल में आपको अप टू 50% ऑफ मिल जाएगा। अगर आप मेरा कूपन कोड यूज़ करोगे गेट हंड्रेड तो उसमें भी आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा। फ्लैट फिफ्टीन परसेंट ऑफ भी मिल जाएगा आपको अगर आप हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर shopping करते हो और मिनिमम सेवन हंड्रेड की shopping करते हो तो। और उसमें आपको कोड यूज़ करना पड़ेगा पी आर एन वाई। तो अगर आपको परचेस करना है तो इन दोनों प्रोडक्ट्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और बहुत सारे ऑफर चल रहे हैं अभी पर्पल पे, तो वो सारे ऑफर भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने के लिए मिलेंगे। तो वो सारे ऑफर मैंने दे दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक कर लेना एक बार। अगर आपको नहीं पता है डिस्क्रिप्शन बॉक्स कहाँ होता है तो मेरे टाइटल पे क्लिक करना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन हो जाएगा। बहुत लोगों को अभी भी नहीं पता होता है डिस्क्रिप्शन बॉक्स कहाँ है, तो मेरे टाइटल पे क्लिक करना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन हो जाएगा और वहाँ पर मैंने सारे ऑफर्स भी दे दिए हैं और उसके साथ साथ इन दोनों प्रोडक्ट्स का लिंक भी दे दिया है।
यहाँ पे बच्चों की ट्यूटर आ गई है, उसे अभी थोड़ा सा जल्दी बुला रहे हैं हम लोग, नहीं तो एक घंटा जल्दी बुला रही हूँ, चार बजे बुला रही हूँ, नहीं तो वो पाँच बजे आती थी और पाँच बजे से फिर बाद में इनकी ट्यूशन लेती थी दोनों के भी। बट अभी थोड़ा सा जल्दी बुला रही हूँ ना तो फिर जल्दी भी जा रही है वो और थोड़ा सा उसको भी लेट नहीं हो रहा है, नहीं तो फिर क्या होता था कि थोड़ा सा उसको लेट हो जाता था तो मुझे टेंशन आ जाता था। तो इसीलिए अभी थोड़ा सा जल्दी बुलाना स्टार्ट कर दिया उसे। तो अभी चार बजे से वो आएगी, आज से ही थोड़ा सा चार बजे से उसका टाइम कर दिया है। अभी स्कूल नहीं चल रही है ना तो टेंशन आ जाता है, क्योंकि बच्चे इतने अच्छे से पढ़ाई नहीं करते हैं तो इनको ट्यूशन या ऐसी चीज़ों से मतलब कुछ ना कुछ करवाना पड़ता है। तो ऐसे ज़बरदस्ती से थोड़ा सा बिठा के ये वो तो अब माही तो कर लेती है खुद का खुद, क्योंकि उतनी बड़ी है वो कि खुद का खुद कर सकती है, बट अद्विक नहीं करता है। अद्विक को ऐसे ही डांट वगैरह मार के और अपने पास बिठा के करवाना पड़ता है। इसी वजह से मैंने उनकी मैम को बोल दिया है कि आप ना अच्छे से स्ट्रिक्ट रहो उनके साथ, दोनों के भी साथ, और जो भी आपको करवाना है उनसे करवा लो।
गाइज बच्चों की पढ़ाई चल रही है, उनकी मैम आ गई है और मैं आ गई हूँ नीचे क्योंकि मैं देखने गई थी कि अद्विक अच्छे से कर रहा है या नहीं कर रहा है। मैं बीच बीच में चक्कर लगाती रहती हूँ तो वो करवा ले रही है वैसे, और उसका सुनता भी है वो, थोड़ी सी डांट मार देती है इसी वजह से। तो
यहाँ पे जो शेड लगवाया है वो आपको दिखाया नहीं था ना, तो इसे पेंट चल रहा है, जैसे कि यहाँ पर सिर्फ वो करके गए थे, प्राइमर मार के गए थे भैया पहले, तो यहाँ पर पेंट चल रहा है। और ये आपको शेड नहीं दिखाया था ना, आपको दिखा देती हूँ। तो यहाँ पर ये शेड लगवाया है इस तरह से। अभी इसे पेंट होगा तब अच्छे से पता चलेगा कि कैसे दिखेगा ये, और फिर पेंट उसको भी होने वाला है। तो एक्चुअली आज ना इनका पेंट करना पूरा नहीं हुआ क्योंकि बहुत ज़्यादा लेट हो गया था। और जो स्टैंड है उसको सिर्फ प्राइमर हुआ है, आ, क्या बोलते हैं, जो पॉट वाला स्टैंड है जो मैंने गमलों के लिए बनाया था, तो वो स्टैंड सिर्फ प्राइमर करके चले गए हैं। एक तो हमें ही करना पड़ेगा, नहीं तो फिर वो चार पाँच दिन के बाद आएंगे और उसके बाद करके जाएंगे। तो ये बोल रहे हैं फिर हम ही कर लेते हैं। तो आपने जो बोला था वो हम लोग करने वाले हैं, अभी पता नहीं अभी कब करने वाले हैं, बट प्राइमर तो हो ही गया है, अब पेंट ही बाकी है। तो पेंट तो नीचे नीचे का ही है, जो स्टैंड को लगाना है तो वो कर लेंगे हम लोग। और यहाँ पर वो आंटी को बुलाया था मैंने बर्तन क्लीन करने के लिए, तो वो आ गए थे आंटी। तो इसी वजह से मैं यहाँ पर उनको वो कंटेनर्स वगैरह निकाल के दे रही हूँ, क्योंकि स्टोर रूम के भी कंटेनर्स पे अच्छे से बारीक सी धूल बैठी है और उसे ऊपर ऊपर से क्लीन करने से कोई फ़ायदा नहीं था। तो मैंने सोचा चलो इसमें दिख भी जाएगा कि क्या क्या है इसमें, अच्छे से मैं लेबल लगा के भी रख सकती हूँ और निकाल के आंटी को दे दूँगी, तो अच्छे से आंटी क्लीन भी कर देगी। तो इसी वजह से मैं ये सारा कुछ आंटी को निकाल के दे रही हूँ। और मैं कंफ्यूज हो रही थी कि क्या निकालूँ और क्या नहीं, मैं मतलब समझ में ही नहीं आ रहा था। दिन भर के काम करके और सब कुछ होने के बाद फिर रात को ये करना, कैपेसिटी ही बची नहीं थी। फिर भी मैं देख रही थी, आंटी भी हंस रही थी मुझ पर कि ये क्या कर रही है करके। तो चलो ये कर लेती हूँ। और मैं ये ना एक इसमें वो कीड़े हो जाते हैं ना, हमारे इसमें सोंडे बोलते हैं, तो वो चीनी में भी चले गए थे थोड़े से, तो वही देख रही हूँ मैं कि चीनी में कैसे जा सकते हैं ये। बट आंटी बोल रही थी कि एक इसमें चले जाते हैं ना तो सारे इसमें चले जाते हैं, तो इसी वजह से वो ढूंढ ढूंढ के निकाल रही थी। और ऐसे आंटी को कंटेनर्स खाली करके दे रही थी, तो आंटी ने कंटेनर्स वॉश करके दिए। सिर्फ दो लाइन हुई है गाइस, इतना टाइम लग गया इसी चीज़ में, मतलब पेपर बिछाओ उस पर वो निकालो सारा, और उसके बाद क्या बोलते हैं तो वो पतीले में निकालो, उसके बाद कंटेनर्स वॉश करने के बाद वो कंटेनर्स पोंछ लो, उसके बाद वो डालो, वो सारा कुछ करने में सिर्फ दो लाइन हुई है और अभी दो लाइन बची है। तो आंटी को बोला कि थोड़ा थोड़ा करके आया करो आप और थोड़ा थोड़ा करके मुझे दे दिया करो करके, क्योंकि मुझसे तो होगा नहीं अभी, ये एक साथ नहीं होगा। तो इसी वजह से आंटी बोली कि ठीक है मैं एक एक दिन करूँगी एक एक लाइन तो फिर आंटी अभी वो सारे काम करके आएगी दूसरों के घर के और फिर ऐसे एक एक लाइन करके देगी मुझे डेली। तो यहाँ पर देखो ये वाले जो कंटेनर्स वॉश करके रखे थे आंटी ने, ये मैं क्लीन कर रही हूँ, अंदर से भी उसका पानी पोंछ रही हूँ और उसके बाद अच्छे से वो सूखने के लिए रख दूँगी और उसके बाद फिर उसमें सब कुछ भरूँगी।
तो गाइस बहुत ज़्यादा थक गई हूँ आज तो। ओह! तो चलिए गाइस इसके साथ ही इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। मिलती हूँ अच्छे से नए ब्लॉग में आपसे। I hope guys आपको ये छोटा सा ब्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, अभी तक आपने नहीं किया है तो। और आप चाहो तो मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। दोनों चैनल का लिंक और इंस्टा का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक कर लेना। तो चलिए फिर bye bye, take care and love you all, bye. ध्यान रखना अपना।